Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का next lecture, chapter number four, lecture नहीं चैप्टर, चैप्टर नंबर फोर, इसका लेक्चर नंबर वन है जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं general anaesthetics. उम्मीद कर रहा हूं सिलेबस सबके पास में होगा और सबको पता चल चुका होगा हमें कितनी बातें पढ़नी है। टोटल छह पॉइंट पढ़ने होते हैं, पता है ना क्या क्या पढ़ने होते हैं, ठीक है। तो हम लोग केवल उन्हीं पे फोकस करेंगे, एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ेंगे। और फिर क्लियर कर दूं मैं, जो बच्चे पढ़ रहे हैं मोड ऑफ एक्शन या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन अपने कोर्स में नहीं है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन अपने कोर्स में है, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। तो बड़ा बेसिक सब लोग इसके बारे में जानते हैं, जनरल एनेस्थीसिया क्या होता है, या फिर जनरल एनेस्थीसिया का मतलब हो जाता है, एक होता है लोकल, लोकल होता है जैसे कि अपना केवल पार्ट वाला हिस्सा, और जो जनरल होता है ये पूरी बॉडी, यानी कि हम लोग कहीं ना कहीं बेहोश हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है? तो डेफिनेशन की बात कर लें, जनरल anaesthetics या GAs are the drug which produce reversible loss. देखो डेफिनेशन की कुछ खास बातें हैं, ये वो ड्रग्स होते हैं जो reversible loss of all sensation, है ना। सेंसेशन कितने होते हैं? चार पांच तरह के होते हैं, पांच तरह के, देखना, सुनना, चखना, है ना, ये सब क्या सेंसेशन में आता है। तो रिवर्सिबल लॉस होता है, रिवर्सिबल मतलब जो लॉस वापस आ जाए, लॉस ऐसा होगा जो वापस से ठीक हो जाएगा, reversible loss of all sensation, ठीक है। एंड कॉन्शियसनेस, सेंसेशन हो गया हमारा देखना, सुनना, ठीक है, चखना, ये हो गया सेंसेशन। कॉन्शियसनेस जो हमारा सोचने समझने की शक्ति है, that is called consciousness, ठीक है ना। तो इनका क्या रिवर्सिबल लॉस होता है, जब बेहोश हो जाते हैं तो हमको कुछ चीज का होश नहीं रहता है, इजीली डॉक्टर लोग अपना ऑपरेशन कर पाते हैं, ठीक है। और फिर है ना दस बारह घंटे के अंदर, चौबीस घंटे में मरीज बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। तो general anaesthetic usually uses a combination of intravenous drugs. Generally क्या होता है, एक का हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करते हैं। सिंगल एनेस्थीसिया पूरी तरीके से कारगर नहीं हो पाते, तो हम लोग कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। या इनहेल्ड गैसेस होती हैं, कई बार कुछ एनेस्थीसिया एनेस्थीसिया ऐसे होते हैं जो कि हम लोग सुंघा दिए जाते हैं। The main features of general anaesthesia, अब उनका मेन फीचर क्या रहेगा, loss of all sensation specially pain. खासकर हमें दर्द, भाई अगर हम कुछ ऐसा बना लें कि इंसान हम लोग होश में रहे, केवल दर्द ना हो, तो सबसे बेस्ट है वो, हमारे बाकी के ऑर्गन के ऊपर कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो हमें मेनली पेन को खत्म करना होता है, ठीक है। स्लीप, हम सो जाते हैं, अनकॉन्शियसनेस एंड एमनेसिया, ठीक है। इमोबिलिटी एंड मसल रिलैक्सेशन, हम लोग क्या करते हैं, हाथ पैरों को मूव नहीं कर पाते हैं और मसल्स हमारी क्या रहती हैं, रिलैक्स हो जाती हैं, है ना, मांसपेशियां रिलैक्स पड़ जाती हैं, मसल रिलैक्सेशन जो होते हैं। Abolition of somatic and autonomic nervous system. Abolition का मतलब क्या होता है, एबोलिशन मतलब खत्म हो जाना, फिनिश हो जाना।
कोई चीज जो खत्म हो जाती है, फिनिश हो जाती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एबोलिशन कहते हैं। अब क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन के लिए मैंने तुम लोगों को क्या लिखा है, also see pharmaceutical chemistry chapter number 5, याद आ रहा है? मैं क्यों ये चीज मेंशन किया बेटा, बहुत कायदे ध्यान रखना, मैं इसको इसलिए मेंशन किया है, आगे चल के आप लोगों का एग्जिट एग्जाम भी होगा, तो पि-, और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री उसमें आएगी आएगी, है ना, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री उसमें आएगी आएगी। तो अगर दोनों को कंबाइन कर लो, अभी ये पढ़ रहे हो उससे पहले जस्ट जाकर के उसको भी रिवाइज कर लो, तो तुम लोगों का साथ का साथ फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का रिवीजन भी होता रहेगा। बात समझ में आ रही है? प्लस अगर उसको बहुत अच्छे से पढ़ रखा है तो वही क्लासिफिकेशन यहां लिख सकते हो, ठीक है, वही सेम क्लासिफिकेशन है, तो इसमें क्या तुम्हारे लिए बड़ा आसान हो जाएगा। बात समझ में आई क्यों मैंने मेंशन किया है सी आल्सो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री। ये फर्स्ट ईयर का है, d pharm फर्स्ट ईयर, कैसा है ये, d pharm फर्स्ट ईयर का है ये, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? तो क्यों मैं यहां मेंशन कर रहा हूं, जो बच्चे अभी से ही तैयारी में जुटना चाहते हैं वो लोग अभी से ही चीजों को मर्ज करके चलें, तो कहीं ना कहीं pharmacology और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री दो ना पढ़ के तुम कहोगे अरे एक में पढ़ के हमारा काम हो गया। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब एक बार फिर, फिर से देख लेते हैं जनरल एनेस्थीसिया क्या होते हैं। गैसेस रूप में पाई जाती हैं, गैस के रूप में ना सुंघा दी जाती हैं, तो इसमें फेमस कौन सी है, नाइट्रस ऑक्साइड है। Then volatile liquid, volatile liquid होते हैं जो ऑटोमेटिक क्या होता है, ऐसे लिक्विड रख दो जैसे पेट्रोल होता है उड़ जाता है, तो वोलेटाइल लिक्विड जिसमें ईथर, हेलोथेन बड़े फेमस है। Fast acting drug thiopentone sodium. मैंने हमेशा की तरह कहा है कि जरूरी नहीं है कि सारे याद कर लो, सारे याद कर लो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है, इनहेलेशनल, इंट्रावीनस, एक तो ये देना है, फिर उसके दो पार्ट गैस, वोलेटाइल, फास्ट और स्लो एक्टिंग हो गया, ठीक है ना। अब इनमें एक एक एग्जाम्पल भी अगर दे देते हो क्लासिफिकेशन में तो वो क्लासिफिकेशन माना जाएगा, लेकिन अगर ज्यादा क्लासिफिक ज्यादा याद कर लो तो ज्यादा अच्छी बात है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कभी कोई क्वेश्चन फंसा तो कर पाओगे, ठीक है ना। अब जैसे वो पूछ लेगा, क्वेश्चन बना सकता है वो, बताओ भैया इटोमिडेट, जो इटोमिडेट है चार ऑप्शन दे देगा क्या है वो, इटोमिडेट इनहेलेशनल एनेस्थेटिक है, इंट्रावीनस एनेस्थेटिक है, या फास्ट एक्टिंग इंट्रावीनस एनेस्थेटिक है। तो इस तरीके से जो तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन है वो कवर अप हो सकते हैं। स्लो एक्टिंग में फिर कौन कौन आ जाते हैं, बेंजोडाइजेपिन बहुत अच्छे से जानते हैं हम लोग, इसके अंदर सब पाम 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 वाले होते हैं, ठीक है। ओपियोइड एनाल्जेसिक जो अफीम वगैरह से बनते हैं, फेंटानिल और रेमी फेंटानिल। देन डिसोसिएटिव एनेस्थेटिक, इसमें एक ही आता है हमारे पास, कौन, कीटामाइन, ठीक है। बात समझ में आ रही है? <coughs> उम्मीद कर रहा हूं आवाज क्लियर आ रही होगी, थोड़ा सा गला मेरा गड़बड़ है।
क्लियर है? अब यहां पर कुछ चीजें हैं, cyclopropane, trichloroethylene, methoxyflurane and enflurane are no longer use. इनका आजकल टाइम पे क्या है, इस्तेमाल नहीं है, तो इनको अगर छोड़ भी दोगे ना तब भी चलेगा। क्लियर है? तो ये क्लासिफिकेशन तो मैंने पहले भी कहा था, खुद को याद करना है ये। यहां पे कोई टीचर कोई जादू का मंत्र नहीं फूंक देगा। हाँ, कुछ बच्चे इस फिराक में रहते हैं कि सर कुछ शॉर्ट ट्रिक्स या तरीका मिल जाए, तो बेटा इसके शॉर्ट ट्रिक खुद खुद बनाओगे तो ज्यादा अच्छा है, है ना। जैसे आई जी आई वी है ना, तो इनहेलेशनल में आई जी और आई वी आ गया ये। तो इस तरीके से कुछ शॉर्ट ट्रिक्स खुद से बनाओगे तो ज्यादा अच्छा है, वो तुमको लंबे समय तक याद रहेगा। और जरूरी नहीं कि अच्छे बनाओ, कोई कॉमेडी का बना सकते हो, कोई नॉनवेज जोक का बना लो, कुछ भी बना लो, तुम्हारी चॉइस है, ठीक है। दो चार लोग दोस्त आपस में डिस्कस करो कि भाई कल सब लोग इसका बना के लेके आओगे और हम आपस में शेयर करेंगे, जो बेस्ट होगा वो सब ले काम आएगा। क्लियर है बातें? नाउ फार्माकोलॉजिकल एक्शन। अब देखो जरा यहां पर थोड़ी सी बातें क्या होंगी, उलझाने वाली हैं, उलझाने वाली कह लो कि थोड़ा सा टफ पार्ट आ जाता है। अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन तो ऑब्वियसली बात है, एनेस्थीसिया का फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या होता है, unconsciousness, loss of response to pain, pain नहीं होगा, लॉस ऑफ मोटर रिफ्लेक्सेस। अब ये कुछ चार पांच तो ऐसे हैं जो जनरल है, ये तो होगा ही होगा भाई, एनेस्थीसिया दिया है, ये चार पांच फार्माकोलॉजिकल एक्शन तो होने होने वाली बॉडी में। क्लियर है बातें? तो अगर सबका याद ना रख पाओ तो ये चार पांच फार्माकोलॉजिकल एक्शन में कम से कम पांच पॉइंट तो देने होते हैं। अब थोड़ा सा हम यहां पे डिटेल में भी करेंगे, कारण है उसका क्योंकि आगे जाकर के हमारे पास एग्जिट एग्जाम भी आने वाला है। तो जो हमारा फार्मेसी का एग्जाम होगा उसमें तो जनरल क्वेश्चन आ जाएगा कि भैया फार्माकोलॉजिकल एक्शन लिख दो, तो वो जनरल लिखो, उसमें फिर किसी का कोई पर्टिकुलर लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आगे आते हैं। अब जैसे कि लिखा हुआ in high doses all agents can cause death by cardiovascular and respiratory depression via brain stem. अब जब ब्रेन स्टेम होता है, कंट्रोल करता है, चाहो तो इस पार्ट को मत लिखो, ब्रेन स्टेम को भूल जाओ, ठीक है ना। लेकिन हुआ कैसे है वो एग्जैक्ट बता दिया यहां पर कि कार्डियोवास्कुलर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, यानी कार्डियोवास्कुलर हार्ट हमारा काम करना धीमा कर देगा और सांस लेना हम लोग धीमे कर देते हैं, तो जैसे धीमा होता चला जाएगा हमारी मौत हो जाएगी फिर आगे चल करके। होता किसके थ्रू है, ब्रेन का कौन सा पार्ट है, ब्रेन स्टेम इससे जुड़ा हुआ है, इस पार्ट को छोड़ दो तब भी चल जाएगा, ठीक है। बट ये ध्यान रखना है अगर हाई डोज दे दिया जाए किसी भी एनेस्थेटिक का तो वो अल्टीमेटली क्या करेगा, डेथ कॉज करता है। डेथ कॉज करने की, डेथ होने की वजह क्या होती है, हमारा हार्ट काम करना धीरे धीरे धीमा पड़ जाता है और अल्टीमेटली रुक जाएगा, और जो हमारा रेस्पिरेटरी पार्ट है वो धीमे धीमा धीमा हो जाएगा, रुक जाएगा, यानी कि हाई डोज में दिक्कत करेगा ये। At the cellular level, cell level पे बात कर लें, एनेस्थेटिक अफेक्ट साइनेप्टिक ट्रांसमिशन। उम्मीद कर रहा हूं ये वर्ड अब समझ में आता होगा। न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन वाला पार्ट अगर पढ़ रखा है तो साइनेप्टिक ट्रांसमिशन अब शब्द समझ में आता होगा, है ना। दो नर्व एंडिंग के बीच में जो आ, केमिकल ट्रांसमिट होते हैं, उसको क्या कहते हैं, synaptic transmission through decrease transmitter release. अब सेलुलर लेवल पे काम कैसे करता है, ये साइनेप्टिक ट्रांसमिशन को डिक्रीज करता है, ना कि rather than decrease in axonal conduction. अब न्यूरॉन का एक्सॉन भी होता है, उसमें भी कंडक्शन चलता है और उसके एंड पे आके भी कंडक्शन होता है। तो जो एंड वाला साइनेप्टिक ट्रांसमिशन है वो डिक्रीज करता है, एक्सॉन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक्सॉन उतना ही हो रहा है, केवल जो रिलीज होता है केमिकल आखिरी में आकर के वो डिक्रीज कर जाएगा। दो यद्यपि all parts of CNS can be affected, सारे के सारे पार्ट अफेक्ट होते हैं, loss of consciousness is mainly through the inhibition of the reticular formation and amnesia through the hippocampus. अब ये हिप्पोकैम्पस ब्रेन का पार्ट दे दिया, ठीक है, कि या फिर यहां पर सिंपल सा एक अपनी लाइन क्या बनाओगे, all parts of the CNS affected, CNS के सारे पार्ट क्या होते हैं, अफेक्ट होते हैं, ठीक है। और जो एमनेसिया होता है हमारे पास, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस होती है, ये क्या है, हिप्पोकैम्पस, हिप्पोकैम्पस की वजह से आ गया। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन और कार्डियोवास्कुलर में ब्रेन स्टेम पार्ट काम कर रहा था। Most anaesthetic with the exception of ketamine, ketamine को छोड़ दें, cause similar neurophysiological effect. Neurophysiological, neurophysiological मतलब क्या होता है, नर्व से जुड़े हुए हमारे फिजियोलॉजिकल फंक्शन, हमारा हाथ पैर का हिलाना है, आंखों का चलना है, सुनना है, ये सारे क्या है, न्यूरोफिजियोलॉजिकल फंक्शन है। तो सारे के सारे लगभग एक ही तरह से काम करते हैं। The difference lies in their potency, duration of action and toxicity. तो कीटामिन को छोड़ के लगभग सारे एक ही जैसे काम करते हैं। इस वाले पॉइंट को भी चाहो तो हटा सकते हो, बट हमें समझना यह है, केवल यहाँ इसलिए था कि कीटामाइन हमारा क्या है, एक्सेप्शन है, यानी कि सब लोग एक जैसे काम करते हैं, कीटामाइन थोड़ा सा अलग तरीके से काम करता है। अब आगे आते हैं, क्या बोल रहा है ये, Most anesthetics excepting ketamine and opioid depress the cardiovascular system directly and indirectly through the CNS. तो यानी कि कीटामाइन और ओपियोइड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के ऊपर अफेक्ट नहीं करेंगे। तो ये थोड़ा सा दोनों का डिफरेंस है ज्यादा, तो कि कौन से बाकियों से अलग है थोड़ा सा, तो यहाँ पे कीटामाइन आया था हमारे पास, ठीक है। अब ये तो हो गया जर्नल कि आपने लिया और एनेस्थीसिया के बारे में जनरल बातें लिख दी, फार्माकोलॉजिकल एक्शन, इतना लिख दोगे तो भी सही है, क्लियर है। अब कुछ हम लोग खास खास जो है उनके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है ना। जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड, इसका एन टू ओ फॉर्मूला आ सकता है। Nitrous oxide is generally used as a carrier and adjuvant to other anaesthetic. अब देखो ये बात थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। वैसे तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन का है उसमें इसका कोई काम नहीं है, लेकिन हमें थोड़ी सी बातें इसकी समझनी पड़ेंगी। मैंने क्या कहा, थोड़ी चीजें एक्स्ट्रा लेके चलनी पड़ेंगी ताकि दायमा से जो क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार तो वो कवर हो सके।
ये कैरियर और एडजुवेंट होता है, एडिशन के तौर पर डाला जाता है, ये प्योर एनेस्थेटिक के तौर पे काम नहीं करेगा। इसे हम कैरियर और एडजुवेंट के तौर पे, कैरियर मतलब जो किसी को लेके जाए, किसी के साथ काम करे, एडजुवेंट जो किसी के साथ काम करे, ठीक है ना। अब मिक्सचर ऑफ 70% N2O, 25 से 30% O2 and 0.2 से 2% अनदर पोटेंट एनेस्थेटिक। देखो N2O ऑक्सीजन <coughs> और 0.2 से 2% अनदर पोटेंट एनेस्थेटिक, कोई दूसरा एनेस्थेटिक रहता है, is employed for most surgical procedure. तो N2O अकेला इस्तेमाल नहीं हो रहा है, क्लियर है। Because N2O has little effect on respiration, heart and BP, breathing and circulation are better maintained with the mixture than with the potent anesthetic given alone in the full dose. अब क्या है, N2O का इफेक्ट बहुत ज्यादा होता है, ओ सॉरी, <laughs> बहुत ज्यादा नहीं, लिटिल इफेक्ट होता है हमारे रेस्पिरेशन पे, हार्ट पे और ब्लड प्रेशर पे। यानी कि N2O का क्या काम हो गया, N2O के तीन फार्माकोलॉजिकल एक्शन याद कर लो यहां से, little effect on respiration, heart and BP हो गया, ये N2O का आ गया फार्माकोलॉजिकल एक्शन। अब क्योंकि ये बहुत कम असर करता है इसीलिए हम इसको साथ में देते हैं, जिससे कि जो पोटेंट मतलब ये भी अपना थोड़ा सा काम करता है, और जो पोटेंट, पोटेंट मतलब जो काफी ताकतवर एनेस्थेटिक है वो थोड़ा सा ही देने से काम कर जाएगा, बाद बाकी काम हमारा N2O करेगा। मिक्सचर देंगे तो हमें पोटेंट वाला थोड़ा सा कम देना पड़ेगा, जो पोटेंट मतलब जो ताकतवर है, क्लियर है। Nitrous oxide is a good analgesic, another pharmacological action, pain हमारा बॉडी का रोकता है, तो ये एनाल्जेसिक है, मार्क कर लेंगे इसको। Muscle relaxation is minimal, muscle relaxation. अब देखो यहां पर N2O का अगर मैं कहूं कि डायरेक्ट सिर्फ फार्माकोलॉजिकल एक्शन तुम्हें लिखने हैं, तो little effect on respiration, heart beat, BP, it is a analgesic, muscle relaxant minimal, बहुत कम मसल रिलैक्सेशन की तरह काम करता है। ये सब क्या आ गया इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन, हमारी बॉडी के ऊपर उसके इफेक्ट बेटा, मोड ऑफ एक्शन नहीं करने हैं हमें, ठीक है ना। Second gas effect and diffusion hypoxia occur with N2O, ठीक है ना। तो ये second gas effect and diffusion hypoxia, <coughs> थोड़े से ब्रॉड टर्म आ गया ये, तो ये भी हमें N2O के साथ देखने को मिलते हैं। It is non toxic to liver, ये नॉन टॉक्सिक है लीवर को, किडनी पर, ब्रेन पे, यानी कि इसका बहुत ज्यादा इफेक्ट हमारी बॉडी में नहीं है। हाउएवर इफेक्ट मतलब side effect. Prolonged N2O anaesthesia has the potential to depress bone marrow and cause peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy पता ना क्या होता है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जो हमारे न्यूरॉन्स बाहर की तरफ आ रहे हैं उनका एक तरह से डीजनरेशन होना, खराब होना। तो बहुत लंबा समय तक अगर N2O दिया जाए तो ये हमारा बोन मैरो को डिप्रेस कर सकता है और पेरिफेरल न्यूरोपैथी कर सकता है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, फार्माकोलॉजिकल एक्शन तक हमें सीमित रहना है। ये थोड़ी दो चार बातें हम एक्स्ट्रा साइड में लेके चल लेते हैं क्योंकि हमें आगे जाके एग्जिट एग्जाम भी देना है। तो अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन चुनने की बात कर दूं मैं, तो कौन कौन से फार्माकोलॉजिकल एक्शन आ गया। पहला फार्माकोलॉजिकल एक्शन आ गया N2O का, और, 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 और दूसरा ये आ गया एनाल्जेसिक, तीसरा क्या आ गया मसल रिलैक्सेंट इज मिनिमल, फिर क्या आ गया non toxic to liver kidney and brain. तो चार पांच ये क्या आ गया इसके pharmacological action, pure pharmacological action, उसके अलावा इसमें कुछ नहीं लिखना जब फार्माकोलॉजिकल एक्शन लिखने की बात आएगी। क्लियर है? मैं बताते इसलिए चल रहा हूं ये जिससे कि आप लोगों को डर ना लगे कि इतना सारी चीजें हैं, हमें इतनी सारी चीजें याद नहीं करनी है। हाँ, समझना चाहो समझते हुए चलेंगे हम लोग, जिससे कि जब हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो हमको काफी आसानी हो जाएगी। Diethyl ether, diethyl ether C two H five O C two H five, diethyl ether. Ether is a potent anaesthetic, produces good analgesia, ये भी क्या है, अच्छा खासा एनाल्जेसिक है, एंड मार्क्ड मसल रिलैक्सेशन, ये अच्छा खासा मसल्स को रिलैक्स करता है, वो मिनिमल था उसका, ठीक है ना। बाय रिड्यूसिंग, अब करता कैसे है, ACH output from motor nerve ending, जो मोटर नर्व एंडिंग पे एसिटाइल कोलिन निकलता है उसको कम कर देगा, डिक्रीज कर देता है, ठीक है। अब ये कैसे करता है ये चीज चाहो तो काट सकते हो, क्योंकि क्यों करता है कैसे कर रहा है हमें नहीं पढ़ना है, बट लिखोगे तो अच्छी बात है, पता होना चाहिए हमें हर एक चीज के बारे में। बाद बाकी हमारे पास फिलहाल दो वो आ गए, फार्माकोलॉजिकल एक्शन, गुड एनाल्जेसिया और good muscle relaxant. Respiration and BP are generally well maintain, वो वेल मेंटेन रहते हैं, उनमें दिक्कत नहीं आती है। Ether is not use now, ये आजकल इस्तेमाल नहीं होता है except in peripheral and source poor areas, resource poor areas, ठीक है ना, because of its unpleasant and inflammable property. ये आजकल इस्तेमाल नहीं होता है। क्यों नहीं इस्तेमाल होता है? क्योंकि ये काफी अनप्लीजेंट होता है, ठीक है। अनप्लीजेंट मतलब स्वाद, जो स्वाद खाते तो नहीं है, जो स्मेल तो बड़ी गंदी होती है, और इन्फ्लामेबल है, जल जाता है, ये क्या हो जाता है, जल जाता है, ठीक है ना। और केवल इन जगहों पे इस्तेमाल करते हैं, तो इसको यहाँ से हम कट कर सकते हैं, हटा सकते हैं, क्योंकि हमें केवल ये बताना है कि ईथर आजकल इस्तेमाल क्यों नहीं होता है, क्योंकि ये अनप्लीजेंट है, हाईली इन्फ्लामेबल है। अब कहां पे इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल, वो एक बात की बात रहेगी, ठीक है। हेलोथेन, हेलोथेन की बात करें, जिसको दूसरा नाम क्या है, फ्लूथेन है, गुड एनाल्जेसिया है ये भी, ठीक है ना, और मसल रिलैक्सेंट दोनों काम कर रहा है ये। Halothane causes direct depression of myocardial contractility, जो हमारा हार्ट है उसके कॉन्ट्रैक्शन पर डायरेक्ट उसको डिप्रेस कर देगा, उसके कॉन्ट्रैक्शन पावर को गिरा देगा by reducing intercellular calcium two plus ion concentration. अब रीजन देने की मैंने जैसे कहा जरूरत नहीं है कि रीजन दो, ठीक है ना, केवल इतना ध्यान रखना है। Direct depression of myocardial contractility, जो हार्ट का कॉन्ट्रैक्ट करने की क्षमता है उसको डिप्रेस कर देता है। कैसे करता है? अब ये कैल्शियम का कंसंट्रेशन को डिक्रीज करता है, तो याद रखना चाहो याद रख सकते हो। Halothane causes relatively greater depression of respiration, respiration को ये क्या करते हैं, डिप्रेस कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग देख सकते हैं कुछ चीजें सेम ही आ रही हैं धीरे धीरे। यूरिन फॉर्मेशन इज डिक्रीज्ड, एक और फार्माकोलॉजिकल एक्शन आया during halothane anaesthesia primarily due to low GFR as a result of fall in BP. अब बीपी गिर जाता है, इसकी वजह से जीएफआर गिर जाएगा, तो यूरिन फॉर्मेशन क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो हम केवल इतना याद रख लेंगे, यूरिन फॉर्मेशन डिक्रीज काफी है। बात समझ में आ रही है? क्या याद करना है?
है ना, कि जो बच्चे पूरा समझ सकते हैं, याद कर सकते हैं, वो लोग पूरा याद करें, बहुत अच्छी बात है। जिनको केवल टू द पॉइंट लेके चलना कि नहीं भैया हमें इतना याद करेंगे, मेन मेन फार्माकोलॉजिकल एक्शन वो उतना ही लेके चलें, फिर आगे जब <clears throat> प्रैक्टिस होगी हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है ना, तब हम लोग वहां पर चीजों को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। आगे आते हैं आइसोफ्लुरेन। अब ये मैंने सबके अलग अलग कर दिए हैं, ठीक है। अब तुम लोग चाहो तो यहाँ पे कुछ चीजें कॉमन जो निकाल सकते हो, जो अगर जैसे कि डिप्रेशन हर किसी में हो रहा है तो डिप्रेशन वाला स्टार्टिंग वाले जो कॉमन थे वो सब में ही थे, वो भी लिख के आ जाओगे तो भी चल जाएगा। अब आइसोफ्लुरेन ये याद रखेंगे, फ्लोरिनेटेड एनेस्थेटिक कैसा है ये, इसके अंदर फ्लोरीन होता है, ठीक है। Magnitude of fall in BP similar to that of halothane, heart rate increase, heart rate यहां पर क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है। Respiratory depression is prominent and assistance is usually needed to avoid hypercarbia. यहां पर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो जाता है, रेस्पिरेशन हमारे जो सांस लेने की प्रक्रिया वो काफी धीमी हो जाती है, और असिस्टेंस, इसीलिए असिस्टेंस मतलब वहां पे डॉक्टर रहता है और अवॉइड करता है, कोशिश करता है कि हाइपरकार्बिया ना हो जाए। ये वर्ड याद कर लेंगे, हाइपर मतलब ज्यादा, कार्बिया मतलब कार्बन डाइऑक्साइड। कई बार ऐसा हो सकता है कि समय के दौरान हमारा रेस्पिरेशन बहुत डाउन हो गया तो बॉडी के अंदर भाई CO2 तो बनी रही है, तो बॉडी के अंदर CO2 की मात्रा बढ़ ना जाए कहीं, तो जब बढ़ जाती है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइपरकार्बिया। ये कंडीशन क्रिएट हो सकती है। अब डेसफ्लुरेन, ठीक है, rapid induction sometime causes brief sympathetic stimulation and tachycardia, ठीक है ना, सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन और टैकाइकार्डिया। अब उम्मीद करता हूं बेटा मैं सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन से बात समझ में आती होगी, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक वाला जो कॉन्सेप्ट किया था हमने, क्लियर है ना। तो सिंपैथेटिक वाला पार्ट क्या होगा, स्टिमुलेट हो जाता है, टैकाइकार्डिया हो जाता है, ठीक है, एक ब्रैडीकार्डिया होते हैं और टैकाइकार्डिया होते हैं। फटाफट बताओ मेरे को क्या अंतर है दोनों में, टैकाइकार्डिया और ब्रैडीकार्डिया में, बताया था मैंने, याद आ रहा है नहीं, भूल गए, कमेंट करो फटाफट। Which may risky in those with cardiovascular disease, ठीक है ना। टैकाइकार्डिया में क्या होगा, जिनको यहाँ टैकाइकार्डिया हो सकता है, जिनको कार्डियोवास्कुलर डिजीज है तो उस केस में हमें दिक्कत रहेगी। The degree of respiratory depression, muscle relaxation, vasodilation and fall in BP are similar to that with isoflurane. बात बाकी सारी चीजें आइसोफ्लुरेन जैसी हैं इसकी। क्लियर है बातें? अब यहां बेटा देखो मजा तभी है जब पुरानी बातें आपको पता हो, नहीं पता है तो यहां वीडियो पॉज करें, फटाफट जो चीज मैं बोल देता हूं उसको देखें, यही पढ़ने का सही तरीका होता है, जहां अटके हो वहां तुरंत पकड़ो उस बात को। चलें आगे, आगे आते हैं। देन थायोपेंटन सोडियम, ये भी थोड़ा सा अपने लिए इंपॉर्टेंट है। CNS डिप्रेसेंट तो है ही है, थायोपेंटन इज पुअर एनाल्जेसिक है, ठीक है, वीक मसल रिलैक्सेंट है, irritant, does not irritate air passage. जो हमारा एयर पैसेज होता है, यानी कि जो हमारा रास्ता, जो सूंघने वाली दवाइयां होती हैं उनसे हमारे जो एयर पैसेज है, यानी कि जो हमारा हवा जाने का रास्ता है, वो कई बार इरिटेट मतलब थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि सांस लेते हुए फिर दिक्कत सी होती है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा।
Respiratory depression with inducing doses of thiopentone is generally marked, transient apnoea can occur. ठीक है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होता है, एपनिया मतलब सांस ना ले पाना, तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो जाता है इसमें, बीपी फॉल हो जाएगा immediately after injection, mainly due to vasodilation. क्यों ऐसा हो जाता है? क्योंकि वैसोडाइलेट कर जाती है। अब रीजन याद करना चाहो करो, अन्यथा केवल क्या याद रखना है, बीपी फॉल होता है, ठीक है, रिकवरी हो जाता है जल्दी। Cardiac contractility is reduced but reflex tachycardia occur. Cardiac contractility, जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी होती है क्या रिड्यूस कर जाती है, बट रिफ्लेक्स टैकाकार्डिया होता है। बात समझ में आ रही है? ओके, अब यहां पर क्या है, कुछ ड्रग्स मैंने और ले लिए यहां पर, सिंपल से हमको क्या है, हार्ट रेट, बीपी, रेस्पिरेशन और CBF, cerebro blood flow, cerebral blood flow, उनके बारे में कंडीशन में बात दे रखी है। यहाँ पर डाइट याद रख सकते हो, मतलब कि क्या क्या दिक्कत। देखो एक चीज जनरली देखोगे तो बीपी सब में गिर ही रहा है, तो याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है, इन सब में बीपी लगभग गिर ही रहा है, केवल इसमें बढ़ा। कीटामाइन, देखो मैंने कहा ना कीटामाइन एक्सेप्शन था, कीटामाइन क्या था, एक्सेप्शन था, ठीक है, बाकी सब में गिर रहा है, इसमें बढ़ गया, और इसमें भी सीबीएफ सब में गिर रहा है, इसमें बढ़ गया, ठीक है। और बाद बाकी हार्ट रेट तो जनरली किसी में बढ़ रहा है, किसी में घट रहा है, किसी में कोई इफेक्ट नहीं है, किसी में बढ़ रहा है, इसमें बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है, इसमें गिर गया फेंटानिल में। तो अब heart rate, BP, respiratory, CBF, respiratory depression, यही सब तो क्या है हमारे फार्माकोलॉजिकल एक्शन, हमारी जो pharmacology है, ठीक है ना, हमारी बॉडी के ऊपर जो उसके इफेक्ट आ रहे हैं, बस उसको चाहो तो इस तरह से चार्ट, ये चार्ट मेनली इसलिए दिया है, चाहो तो इस तरीके से ड्रग के नाम लिख करके और चार्ट बना करके मसल रिलैक्सेंट, एनाल्जेसिया ऐसे लिख करके एक चार्ट तैयार कर सकते हो और उसको लिख के आ सकते हो, तब भी नंबर पूरे दिए जाएंगे। क्लियर है? आगे आते हैं। अब मैंने यहां पर कुछ और बातें लिखी हैं, ये अपने कोर्स में नहीं है, बट मैंने क्यों डाला है उसको समझो। Complication of general anaesthesia not in course साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन का मतलब क्या है कि जब एनेस्थीसिया दिया जाता है जनरली कई बार कुछ चीजें हो जाती हैं, इसको हम लोग कहीं ना कहीं फार्माकोलॉजिकल एक्शन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, फार्माकोलॉजिकल एक्शन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं कि हमारे ऊपर क्या इफेक्ट कर रहा है। तो देखो जनरली क्या होता है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन है, हाइपरकार्बिया है ना, देखने को मिला था हमें ऊपर। This is more prominent with the isoflurane. अब ना याद रखो आइसोफ्लूरेन, लेकिन ये हो रहा है, ऐसा होता है। सेलिवेशन, थूक निकलता है, respiratory secretion and depressed mucociliary function, जो रेस्पिरेटरी होता है, ठीक है, रेस्पिरेटरी जो रेस्पिरेशन का जो रास्ता होता है ना उसमें सिक्रीशंस होते हैं, और म्यूसिल, अ, म्यूकोसिलियरी जो सीलिया होती है वहां की, वो क्या कर जाती हैं, डिप्रेस कर जाएंगी, ठीक है। This less problematic with modern anaesthetic, ठीक है, वो कह रहा है मॉडर्न एनेस्थीसिया के साथ ये दिक्कत नहीं आती, बट ये दिक्कत होती है। कार्डियक एरिथमिया हो जाती है, फॉल इन बीपी होगा, aspir-, uh, aspiration of acidic gastric content, ठीक है ना, जो गैस्ट्रिक कंटेंट है वो बढ़ जाते हैं, लैरिंगोस्पास्म एंड एस्फिक्सिया, ठीक है, तो लैरिंगोस्पाज्म जो लैरिंग्स होती है वहां पे स्पैस्म हो सकते हैं, ठीक है, और एस्फिक्सिया हो सकता है। तो ये कुछ क्या है, जैसे यहाँ पे सारे याद ना रखो, कार्डियक एरिथमिया हो गया हमारे पास, ये कॉम्प्लिकेशन आ सकता है, बीपी गिरता ही गिरता है, है ना। तो ये फार्माकोलॉजिकल एक्शन के अंदर हम लोग इनको लिख सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन के चक्कर में मैंने ये पॉइंट यहां दे दिया। बात बाकी बात करते हैं डोजेस की। डोजेस की जैसे कि अब ये तो मैंने जैसे बताया ही है, ये तुम लोगों को क्या करना है, कोई भी चार पांच अपनी याद कर लेनी है जो तुमको अच्छी लग रही है। जैसे कि थायोपेंटेन सोडियम की बात करूं मैं अगर, इंजेक्टेड आईवी थ्री से five M G per K G as two point five percent solution, ठीक है, कोई भी चार या पांच अपनी याद कर लोगे। प्रोपोफोल ऑयली लिक्विड होता है, employed as one percent emulsion, two M G per K G एक बोलस के रूप में दिया जाता है आईवी फॉर इंडक्शन, और हंड्रेड से two hundred microgram per KG per minute for maintenance. शुरुआत में टू एम जी दिया जाता है स्टार्टिंग करने के लिए, बाद में माइक्रोग्राम में दिया जा रहा है ताकि उतना उसका लेवल बना रहे। इटोमिडेट, ठीक है ना, it is a induction anaesthetic, induction शुरुआत में दिया जाता है ताकि एनेस्थीसिया हो जाए, आदमी बेहोश हो जाए। फिर डाइजीपाम है, लोराजीपाम है, इनके डोज दे रखी है। तो इनमें कोई भी चार या पांच जो तुम्हारी मनपसंद की है, कॉमन बता दूं मैं, थायोपेंटन सोडियम पक्का कर लेना, प्रोपोफोल हो गया, डाइजीपाम आ गया, फिर तुम्हारे पास एक ये कर लेना, कीटामाइन का कर लेना, ठीक है ना। ये चार ऐसे हैं जो चार पांच याद कर लोगे तो काम हो जाएगा। अब डोज तो बेटा देखो थोड़ा सा इसमें मैंने जैसे बताया, थोड़ा सा दिमाग लगा लोगे तो तरीका बताया था मैंने, एग्जैक्ट याद नहीं होता है तो थोड़ा सा मन से बना के भी लिख सकते हो, ओके। लेकिन ध्यान रखना अब ये सब आईवी है, टैबलेट नहीं है कोई भी, ये चीज कॉमन है, टैबलेट नहीं है कुछ भी। इंडिकेशन अब सबको पता है कब कब दिया जाता है। अब हम सबको पता है ऑपरेशन होता है तब दिया जाता है। बहुत ज्यादा इंसान डर के बैठा हुआ है, एंजाइटी या फियर है, तो उसके सेंसेशन को कम करने के लिए दिया जाएगा। अडल्ट और चिल्ड्रन हुआ है मेंटल और फिजिकल डिसेबिलिटी, पागलपन के दौरे वौरे से पढ़ रहे हैं, सेनाइल पेशेंट है जिनका मतलब दिमाग ठिकाने पर नहीं है, और डिसओरिएंटेड पेशेंट, वही बात आ गई, सेनाइल कह लो, डिसओरिएंटेड कह लो, शॉर्ट ट्रोमेटिक प्रोसीजर, कोई ऑपरेशन है या प्रोलॉन्ग ट्रोमेटिक प्रोसीजर, तो हर जगह जहां पर हमें यहाँ यहाँ क्या करती है, जरूरत पड़ती है एनेस्थीसिया की, एनेस्थीसिया दे देंगे। अच्छा, यहाँ पर जो है एक्सट्रीम एंजाइटी फियर और याली कंडीशन है, यहाँ पर इंसान को पूरा बेहोश नहीं करते हैं, उसको क्या है अपना हल्का नींद है ना, बेहोशी वाली हालत में रहता है, हल्की सी बेहोश, हल्का सा होश, इस टाइप से रहेगा। और ये तो इसमें तो पूरा बेहोशी कर देते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन कब कब इस्तेमाल करें, थोड़ा देख के करें या ना करें। प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर पेशेंट विद ग्लोकोमा और मायस्थेनिया ग्रेविस, ये याद कर लेंगे। Children with severe mental impairment, जिनका मेंटल इंपेयर, दिमागी हालत बहुत ज्यादा गड़बड़ है, उस केस में थोड़ा देखना पड़ता है। अल्कोहलिक जो दारू पीते हैं, हाइपर सेंसिटिविटी जिनको सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा होती है, इंक्रीज इंटरक्रैनियल प्रेशर जिनका प्रेशर दिमाग के अंदर का प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, या A S A third patient. Patient की कुछ कैटेगरी डिवाइड रखी गई है two, one two three four करके। तो ए एस ए क्या है, अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एनेस्थेसियोलॉजिस्ट, इसके हिसाब से शायद कैटेगरी थ्री और फोर दोनों ही आई थिंक, उनमें थोड़ा सा क्या रहता है, एनेस्थीसिया वाले पेशेंट को थोड़ी दिक्कत रहती है। अब वो क्या कैटेगरी है क्या नहीं है, वहां से हमें बहुत ज्यादा मतलब नहीं है। तो ए एस ए के जो कैटेगरी के अंदर, ए एस ए थ्री कैटेगरी के अंदर पेशेंट आते हैं, उनमें थोड़ा सा ध्यान से हमको इसको इस्तेमाल करना चाहिए, या ना इस्तेमाल करें तो ज्यादा बेटर है।
ठीक है, ओके। तो ये था हमारा लेक्चर और ये हमारा mind nurture का कुछ बातें हैं। तो एनेस्थीसिया जैसे मैंने बताया कि pharmacology में अब क्या है, जिस तरीके से फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में चल रहा था वही सारी बातें हर किसी में सेम सेम थी, वैसी pharmacology में अब क्या है वही छह बातें, definition, classification, pharmacological action, dose, indication, contraindication. उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, बस इन्हीं को पढ़ना है और हमें याद कर लेने हैं। करोगे ना पक्का? ठीक है, तो पढ़ना है, याद करना है और रिवीजन करना है, ठीक है ना। बाद बाकी हेल्प करने के लिए मैं हूं यहां पे, ये मेरा नंबर है। और ये फिर मैं बता दूं, बहुत से बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन हो रही है भाई, मेरे लेक्चर नोट्स यूट्यूब पे दोनों अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करो, सब मिलेगा, क्लियर है। और बाद बाकी प्रैक्टिस के लिए ये सब दिया हुआ है। फिर एक ही चीज, रिवाइज करना है, रिवाइज करना है, रिवाइज करना है। Okay, all the best.